चलो नेक्स्ट पॉइंट, ये इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में आता है, ठीक है, पहले बता रहा हूँ। <coughs> इसमें सेक्शन भी है बट हम सेक्शन इन याद करने में कोई ज़रूरत नहीं है। अब मैं auditor बन गया, कंपनी में हूँ, तो मेरे पास राइट्स क्या क्या हैं, auditor के पास क्या क्या राइट होते हैं, क्या क्या वो कंपनी से बोल सकता है कि तू मुझे ये करके दे, ये करके दे, ये मेरा हक है। देखो उसके पास राइट होता है एक्सेस, कि वो किसी भी बुक्स, अकाउंट्स, वाउचर, जो भी चीज़ कंपनी बन रही है उन सब पे उसका एक्सेस होता है। वो कोई भी बुक्स मांग सकता है, P and L, voucher, bill, ledger, debtor, creditor, कुछ भी वो मांग सकता है, उसका पूरा हक होता है मांगने का, ठीक है, पूरा राइट होता है उसका। और क-, कंपनी उसे मना नहीं कर सकती कि सर हम ये नहीं दे सकते, हम वो नहीं देंगे, हम ये नहीं देंगे, ऐसा नहीं कर सकती। auditor का पूरा राइट होता है, इसे लॉ ने राइट दिया उसे, इस सेक्शन ने। सेक्शन याद रखने अगेन आपको जरूरत नहीं है, ये सब कुछ सेक्शन में लिखा हुआ है, <coughs> ठीक है। दूसरा, right to obtain information and explanation. ये तो आपने किताबें मांगवा ली उससे, अब इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन, आप कहोगे सर बात तो एक ही है, बुक्स और अकाउंट से भी इंफॉर्मेशन मिलती है। नहीं दोस्त, इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन में आ गया आपका, आपने एम्प्लॉय पकड़ लिया, ठीक है, जो सेल्स का काम करता है, तो इधर आ भाई ये बता कि ये चीज़ ऐसा कैसे हुई। आप ये भी कह सकते हो, आपका राइट है, auditor के पास इतना राइट होता है कि वो किसी को भी पकड़ के सवाल पूछ सकता है कंपनी में, उसे लगेगा ना डाउट कि क्या है भाई बताइए मुझे, एक्सप्लेन कर, तो उसे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। ये भी लिखा हुआ है कंपनी एक्ट में कि उसकी भी ड्यूटी एक्सप्लेन करना। ये तो लिखा ही हुआ है कि सीए का auditor का राइट है सामने वाले से एक्सप्लेनेशन लेना, लेकिन कहीं कहीं पे कंपनी लॉ में लिखा हुआ है कि उसका भी ड्यूटी बनती है कंपनी को देना इन्फॉर्मेशन सारी, सॉरी auditor को सारी इन्फॉर्मेशन देना, ठीक है। तीसरा, right to access records of subsidiary. अगर मेरी कोई सब्सिडरी है तो उसको एक्सेस करने का भी राइट होता है। मान लो आप कंपनी की सब्सिडरी है, वो सारा घपला सब्सिडरी के थ्रू कर रहा है, एंट्री उस सब्सिडरी में घुमा देता है, ठीक है। <coughs> दस रुपये का माल अपने सब्सिडरी को हज़ार रुपये का बेच देता है, सेल दिखा रहा है उसकी ज़्यादा, अपने दिखा रहा है कम, ठीक है, ऐसा कुछ भी हो सकता है। तो उसके पास सब्सिडरी का भी राइट होता है, उसकी बुक्स पे भी राइट होता है, लेकिन होल्डिंग पे नहीं होता, ठीक है। यहाँ पे लिख लो जस्ट फॉर योर नॉलेज, जरूरी नहीं है, नॉट ऑन होल्डिंग। होल्डिंग से वो मंगा सकता है, इन्फॉर्मेशन मांग सकता है, लेकिन राइट नहीं होता। अगला, अटेंड एनी जनरल मीटिंग। देखो जनरल मीटिंग होती है हर कंपनी की, एनुअल जनरल मीटिंग होती है एक, ठीक है, ये देखो एनुअल जनरल मीटिंग सुनी होगी आपने, या फिर सुना होगा एजीएम, या फिर सिर्फ जनरल मीटिंग। तो auditor का राइट होता है वो कंपनी के ना जनरल मीटिंग में जाके बैठ सकता है। ऐसा नहीं है कि कंपनी काम कर रही है अपनी मीटिंग रखे जा रही है, general meeting, general meeting, board meeting नहीं, ठीक है, सिर्फ जनरल मीटिंग। जनरल मीटिंग होती है शेयर होल्डर्स की मीटिंग, और बोर्ड मीटिंग होती है डायरेक्टर्स की मीटिंग, डायरेक्टर्स मैनेजर्स इनकी मीटिंग होती है बोर्ड मीटिंग, और जनरल मीटिंग होती है शेयर होल्डर्स की। तो उस मीटिंग में auditor जा सकता है, अटेंड कर सकता है, चाहे वो खुद जाए चाहे वो किसी अपने रिप्रेजेंटेटिव के रिप्रेजेंटेटिव को भेज दे, ठीक है, वो किसी से भी कर सकता है। और एनी पार्ट ऑफ दी, ये फिर से आधा छोड़ दिया है, कंसर्न, ये देखो थोड़ी सी गलती हो गई आज आज टाइपिंग में, फर्म एज एन auditor और any part of the representative, लिख लो यहाँ पे रिप्रेजेंट, मैं सही से लिख देता हूँ, रिप्रेजेंटेटिव ऑफ ऑडिटर्स। वो खुद भी, उसके पास खुद के पास तो राइट होता है, लेकिन वो अगर खुद नहीं गया तो वो अपने किसी एम्प्लॉय को भी भेज सकता है auditor जनरल मीटिंग में जाने के लिए, ठीक है। लास्ट है right to receive remuneration. Remuneration मतलब फीस, कहीं आप रेम्यूनरेशन से कंफ्यूज हो जाओ तो मैं लिख देता हूँ यार, ऑब्वियस सी बात है, काम करेगा फीस तो लेगा ही ना, ठीक है। तो ये सारे राइट होते हैं जो कि आपके पेपर में आते हैं। अगला ड्यूटीज, राइट्स और duties, again this is also very important जो आपके पेपर में आ सकता है। <coughs> देखो ये, ये, ये सिंपल सिंपल चीज़ें आती हैं जनरली इस वाले चैप्टर में से आपके पास, आपके पेपर में, बट फिर भी हम थोड़ा ज़्यादा ही पढ़ रहे हैं। देखो एक वो इंपॉर्टेंट हो गया, एक ये इंपॉर्टेंट हो गया, एक और छोटा सा टॉपिक है वो इंपॉर्टेंट होगा, और कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है इनको छोड़ के, बाकी सारा हम थोड़ा ऐसा पढ़ रहे हैं आसपास की चीज़ें, इन सेक्शंस के आसपास की चीज़ें, ताकि इसमें से भी अगर कुछ आया तो आप लिख पाओ, ठीक है। ड्यूटीज़, सर एक बात बताओ, राइट्स और ड्यूटी में फ़र्क क्या है? राइट्स तो ये है कि आपके पास हक है, आप करो चाहे ना करो, आपको मीटिंग अटेंड करनी है तो करो, नहीं करनी तो मत करो, आपके पास हक है, यानी राइट है। ड्यूटीज़ क्या होता है सर? दोस्त, ड्यूटीज़ में फ़र्क ये है कि ये आपको करना ही पड़ेगा, पुलिस वालों की ड्यूटी क्या होती है? पहरादारी करना, ठीक है। मालिक की ड्यूटी क्या होती है? काम करना अपना, पेड़ पौधों की देख रेख करना, वो नहीं करेगा तो सैलरी नहीं मिलेगी तो निकाल दिया जाएगा, ठीक है। तो ये ड्यूटी होती है, <coughs> ड्यूटी मेन काम होता है auditor का। <coughs> इसमें आप ये सब काट दो, ये एक तरह से क्वेश्चन फॉर्म में दिया हुआ है ताकि, चलो रहने दो मत काटो, ताकि आपको ये ध्यान रहे कि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये पेपर में आती हैं डायरेक्टली। तो ड्यूटीज़ क्या होती हैं auditor की, देखो duty to submit the report, ये ऑब्वियसली बात है, सारा कुछ करने के बाद वो ऑडिट रिपोर्ट सबमिट करेगा ना, हमने पहले क्लास में ही पढ़ा था ये, सब कुछ चेक करने के बाद, ऑडिट करने के बाद वो सबमिट, ऑडिट रिपोर्ट सबमिट करेगा। सबमिट किसको करेगा? टू सेंट्रल गवर्नमेंट को करता है वैसे तो, लेकिन उसका जो मेन डिपार्टमेंट होता है उसे बोलते हैं आरओसी। आरओसी मतलब registrar, registrar of companies and company. Sir ये क्या लिख दिया आपने? रिपोर्ट बनती है ना तो वो आरओसी को भी एक रिपोर्ट सबमिट करता है और क्लाइंट को भी रिपोर्ट देता है एक, कि तू भी रख एक रिपोर्ट, ठीक है। अगला, duty to inquire specified matter. Specified matter का ना एक सेक्शन है, देखो सेक्शन दे रखा है, आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, स्पेसिफाइड मैटर बस याद रख लेना कि कुछ ऐसे मैटर्स होते हैं, ठीक है, जो लॉ में दे रखे हैं कि इस पे आपको पूछताछ करनी करनी है। कुछ ऐसे मैटर्स होते हैं, ठीक है, उन मैटरों पे आपको पूछताछ करनी ही करनी है, ये सेक्शन बोलता है आपको। वो मतलब, अ, इस सेक्शन में लिखा हुआ है, थर्ड पॉइंट है, हाँ, हाँ, ठीक है। स्पेसिफाइड मैटर क्या होते हैं सर? स्पेसिफाइड मैटर्स बहुत इंपॉर्टेंट मैटर होते हैं जिनको रिपोर्ट करना ही पड़ेगा उसको, auditor को, ठीक है। इतना डेप्थ में नहीं जा रहे हैं, आपको बस स्पेसिफाइड मैटर याद रखना है, क्योंकि फिर वो हमें पूरा सेक्शन पढ़ना पड़ जाएगा। उस सेक्शन पढ़ोगे तो उसके अंदर के छः पॉइंट और एक सेक्शन में है बारह, अ, दस या बारह पॉइंट, वो सारे पढ़ने पड़े हैं, वो आपके कोर्स में नहीं है। अगला, duty to make statement of additional matter. Specified matter तो है ही, स्पेसिफाइड यानी जो सेक्शन में स्पेसिफाई किए हुए हैं उन मैटरों पर पूछताछ करना तो कंपलसरी है आपको, आपकी ड्यूटी बनती है। साथ में कोई और भी छोटे मोटे एडिशनल मैटर आपको मिल गए, आपको वो भी डिस्कस करने हैं मैनेजमेंट से, वो भी आपको उसके ऊपर भी प्रूफ एविडेंस इकट्ठे करने हैं, ठीक है। और ये सारी चीज़ें मिलके आपको रिपोर्ट में सबमिट करनी होती है। Duty to sign the audit report, audit report sign तो करेगा ही यार, बिना साइन के ऑडिट रिपोर्ट तो मानी नहीं जाएगी। Duty of auditor to attend audit committee meeting, एक ऑडिट कमेटी बनती है, ये हम कभी ना आएगा आगे ऑडिट कमेटी, कुछ कंपनियाँ जिनका टर्नओवर दस, मतलब जिनकी पेड अप कैपिटल दस करोड़ से ऊपर होती है और ऐसे ना कुछ लिमिट्स दे रखी हैं, तो कंपनियाँ बहुत सारी कमेटी बनती हैं, audit committee, remuneration committee, director <coughs> क्या बोलते हैं, स्मॉल शेयर होल्डर कमेटी, ऐसे ना बहुत सी कमेटी बनानी पड़ती है <coughs> एज पर कंपनीज एक्ट। जब कंपनी एक लेवल से बड़ी बन जाती है तो उसको सरकार क्या बोलती है कि आप कम, कमेटी बना के रखो, ठीक है। तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप इन लोगों का ख्याल रखो और इस चीज़ों पे ध्यान, समझे। तो बड़ी कंपनियों में कुछ कंपलसरी कंपनीज एक्ट में बोला गया है कि ऐसे ऐसे ये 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 एक कमेटी आपको बनानी है। अगर आपका टर्नओवर मान लो इतना ऊपर हो गया, पेड अप कैपिटल इतनी आपने बढ़ा दी, तो आपको कुछ कम, कुछ कमेटियां बनानी पड़ती है। तो उसमें एक होती है ऑडिट कमेटी। ऑडिट कमेटी में ना मेंबर्स होते हैं। मेंबर्स कौन होते हैं सर इसमें? मेंबर्स दोस्तों ज़्यादातर सीए ही होते हैं, सॉरी सीए नहीं होते, इसमें होते हैं इंडिपेंडेंट डायरेक्टर। अब अगेन इंडिपेंडेंट डायरेक्टर आ गया। अब आप पूछोगे सर इंडिपेंडेंट डायरेक्टर क्या होता है? <coughs> इंडिपेंडेंट डायरेक्टर आपके कोर्स में नहीं है। मान के चलो कंपनी में ही कुछ लोगों की एक कमेटी बनाई जाती है जो कि डायरेक्टर होते हैं, उसमें से थोड़े बहुत इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होते हैं। अभी के लिए मान के चलो डायरेक्टर्स की एक कमेटी बनाई जाती है, उस कमेटी की जो मीटिंग्स होती हैं वो auditor को अटेंड करना ज़रूरी है। ये auditor की कमेटी नहीं होती, कंपनी के अंदर ही एक कमेटी बनाई जाती है ऑडिट कमेटी, यानी वो खुद कंपनी वाले खुद ही अपने डायरेक्टर के बीच में से कुछ लोगों को चुनते हैं और एक कमेटी बना देते हैं जो टाइम टाइम पे अपनी कंपनी का खुद भी ऑडिट करती रहती है, चीज़ों को देखती रहती है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखेगी कि भैया सारा काम सही से हुआ था कि नहीं हुआ। जो auditor करता है ना वो बीच बीच में ये लोग भी करते हैं, तो इनकी मीटिंग भी अटेंड करना auditor की ड्यूटी होती है, ठीक है। Next, the auditor has duty to attend annual general meeting. देखो एजीएम आ गया। <coughs> एजीएम देखो क्या था, एजीएम ड्यूटी भी था और एजीएम क्या आ गया आपका, आपने यहां भी पढ़ा था, एजीएम राइट भी था, यानी आपको कंपनी वाले मना नहीं कर सकते एजीएम में जाने के लिए। प्लस आपके खुद की ड्यूटी भी है कि एजीएम जाके अटेंड तो कर। एजीएम में डायरेक्टर लोग क्या सारे शेयर होल्डर बैठे होते हैं, डायरेक्टर यहाँ पे बैठ खड़ा होके <coughs> सारी चीज़ों ने समझाता है कि इस साल हमने इतनी परफॉर्मेंस की, इतना इंक्रीमेंट कर लिया, इतनी सक्सेस पा ली, इतना अचीवमेंट कर ली, सेल्स इतनी बढ़ गई, ये चीज़ इतनी बढ़ गई, ठीक है। तो उस मीटिंग को अटेंड करना भी auditor की ड्यूटी होती है, ठीक है। तो ये ड्यूटी, ड्यूटी में भी आएगा पॉइंट और आपका राइट्स में भी आएगा।